हेलो स्टूडेंट्स, तो आज का अपना नया लेक्चर का टॉपिक है वो है ऑब्लिक collision. और इसके बारे में हम पहले भी सुन चुके हैं बेटा। याद करो जब हमने collision का इंट्रोडक्शन किया था तो मैंने आपको बताया था कि डायरेक्शन के बेसिस पे दो तरीके से collision थे, एक हेड ऑन और एक ऑब्लिक। हेड ऑन का मैंने बताया था कि जब line of motion line of impact के अलोंग हो और लाइन ऑफ impact और लाइन ऑफ मोशन अगर एक ही लाइन में होंगे तो वो होंगे हेड ऑन collision. और मैंने ऑब्लिक के अंदर आपको बताया था कि किसी भी एक बॉडी का या दोनों bodies के लाइन ऑफ मोशन और लाइन ऑफ impact अलग-अलग हो जाएं तो वो जो collision होता है वो होता है ऑब्लिक collision. अगर आपको बहुत अच्छे से याद हो तो मैंने आपको एक कैरम बोर्ड के अंदर समझाया भी था कि उसके अंदर मैं दो क्वींस लेके आया था, एक स्ट्राइकर था और एक मेरे पास क्वीन थी। मैंने आपको बताया था कि जब स्ट्रेट लाइन में मूव करें आफ्टर collision, इनिशियली दोनों के सेंटर्स भी लाइन ऑफ impact पर थे और दोनों के लाइन ऑफ मोशन भी लाइन ऑफ impact के अलोंग था, तो टक्कर के बाद दोनों एक ही लाइन में जा रहे थे। और दूसरा एग्जाम्पल जब मैंने लिया था कि जब हमें कट शॉट मारने होते हैं या फिर हमें कभी जब नीड होता है कि हमारा स्ट्राइकर कहीं और जाए और हमारी क्वीन कहीं और जाए, तो हम जिस प्रकार का collision करते हैं उस वाले collision में लाइन ऑफ impact इस तरफ होती थी और जो लाइन ऑफ मोशन था स्ट्राइकर का वो एकदम सीधा था, तो उस वाले collision को हमने बोला था ऑब्लिक collision. तो अगर आप फ्लैशबैक में जाए तो जो डेफिनेशन हम लेके आए थे वो लेके आए थे when line of motion of one body और both bodies are not same as line of impact. तो वही हमारे पास ऑब्लिक collision था। अब इसके अंदर हम देखते हैं कि सवाल कैसे सॉल्व करते हैं। देखिए ऑब्लिक collision का एक सिंपल डायग्राम हमारे पास है। इस डायग्राम में सबसे पहले हम जो चेक कर रहे हैं वो ये कर सकते हैं कि अगर ये बॉल जब हिट करने की टेंडेंसी में यहाँ आगे आएगी, भाई ये बात तो तय है कि अगर ये collision हो रहा होगा तो जो u1 रहा होगा बेटा वो ज़्यादा रहा होगा u2 से, तभी तो ये m1 वाला m2 को अप्रोच कर पाएगा। तो अगर ये स्पीड ज़्यादा रही होगी तो ये तेज चलता हुआ आया होगा एज कंपेयर टू m2। अब अगर ये तेज चलता हुआ आया होगा तो एक बार कहानी ये हुई होगी जब ये बहुत पास आ गया होगा, तो जब ये बहुत पास आ गया होगा तो लाइन ऑफ impact और लाइन ऑफ मोशन दोनों एक ही लाइन के अलोंग नहीं रहे होंगे। देखिए इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं बेटा कि लेट सपोज मैंने ये दोनों बॉल्स की कंडीशन बना ली जब ये बहुत करीब आ गया, मतलब ये बॉल कुछ ऐसे थी और ये बॉल इसके करीब आ गई है और अब इनके बीच में कॉन्टैक्ट शुरू हो गया है। अब अगर ये कॉन्टैक्ट शुरू हो गया है तो ध्यान से देखें तो मुझे पता है कि स्फेरिकल bodies के लिए सेंटर्स को ज्वाइन करने वाली जो लाइन होती है वही हो जाती है लाइन ऑफ impact. तो इस केस में ये जो लाइन हो गई वो हो गई लाइन ऑफ impact. और अगर आप देखें बेटा दोनों की लाइन ऑफ मोशन, तो लाइन ऑफ मोशन है वो है ये लाइन, ये लाइन लाइन ऑफ मोशन, ये भी है लाइन ऑफ मोशन। तो लाइन ऑफ मोशन और लाइन ऑफ impact, भाई लाइन ऑफ मोशन है ऐसे और लाइन ऑफ impact है ऐसे, तो लाइन ऑफ मोशन और line of impact are not on the same line या फिर are not same as.
the line of impact. मतलब हम सिंपल सी कहानी कह सकते हैं कि अगर जब ये बहुत कॉन्टैक्ट के लिए आप पास में आई होंगी तो लाइन ऑफ मोशन और line of impact different different lines के अलोंग है, डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में है, तो टक्कर के बाद जो एक collision होगा वो उसके अंदर जो बॉल्स मूव करेंगी वो एक टू डायमेंशनल प्लेन के अंदर मूव करेंगी, वो सीधे स्ट्रेट लाइन में मूव नहीं करेंगी। तो इसलिए यही हो रहा था कि बाद में इनिशियल लाइन से ये m1 वाली बॉल किसी v1 speed से थीटा एंगल पे चली गई और ये m2 वाली बॉल इस इनिशियल डायरेक्शन से फाई एंगल पर v2 speed से चली गई। तो जो ये कहानी हुई है, ये एक प्लेन में जो हुई है, ये एक्स वाई प्लेन में जो ये दोनों बॉल्स गई हैं, ये क्यों जा पाई? क्योंकि जो collision था ये ऑब्लिक collision था। तो इस प्रकार के जो collision में जब लाइन ऑफ impact और लाइन ऑफ मोशन अलग-अलग लाइन डायरेक्शन में हो, उन्हें हम बोलते हैं ऑब्लिक collision, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बताया। तो ये है सिंपल ऑब्लिक collision. नेक्स्ट है बेटा कि आप ऑब्लिक collision में सवाल कैसे सॉल्व करते होंगे। तो देखो बेटा, मैंने आपको बताया था कि सवाल सॉल्व करने के लिए जो स्ट्रेटजी थी वो जो वन डी में थी वैसी ही कुछ स्ट्रेटजी हम यहाँ पर रख रहे हैं। तो वन डी की स्ट्रेटजी अगर आपको याद हो तो मैंने आपको दो पॉइंट्स लिखाए थे। सबसे पहले मैंने लिखाया था कि आपको लीनियर मोमेंटम तो यूज करना ही करना है। क्यों? क्योंकि दोनों बॉल्स को अगर सिस्टम मानेंगे तो सिस्टम पर एक्सटर्नल फोर्स जीरो हो जाएगा। तो भैया वो कहानी तो यहाँ भी है। इन दोनों के बीच collision के बीच, collision के टाइम पे कोई फोर्स लग रहा होगा, लेकिन अगर हमेशा इन दोनों बॉल्स को सिस्टम बनाया गया होगा, अगर इन दोनों बॉल को सिस्टम बनाया होगा तो अगेन जो एक्सटर्नल फोर्स रहा होगा बेटा वो जीरो रह गया होगा। अगेन मैं बोल सकता हूँ कि जो एक्सटर्नल फोर्स हुआ होगा बेटा वो जीरो हुआ होगा। तो अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो हुआ तो अगेन मेरी कहानी फिक्स है कि कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम तो लगा ही सकते हैं। और वैसे भी अगर आपको याद हो तो मैंने लिखाया था नोट करके मोमेंटम ऑफ कंजर्वेशन या फिर conservation of linear momentum is valid for all collisions. तो वो कहानी तो यहाँ पर भी सेट होगी ना यार। अब बात यह है कि कैसे लगाएं। तो यार सीधी सी बात है, अगर आप ध्यान से देखें तो ये प्लेन में मूव कर रहा है, तो अगर ये इस तरीके से तो हम ब्रेक कर सकते हैं एक्स कंपोनेंट में और वाई कंपोनेंट में। तो हम बोल सकते हैं कि मोमेंटम के इक्वेशन भी हम दो डायरेक्शन में लगा लेते हैं, एक अलोंग एक्स और एक अलोंग वाई। तो वही किया कि by C O L M along X axis, जब एक्स एक्सिस की तरफ आपको कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम लगाना है तो आप केवल एक्स वाले कंपोनेंट्स को ही देखो। तो यहाँ पर देखो एक्स का हो गया M one into U one, तो ये हो गया M one into U one, plus ये हो गया M two into U two, तो M two into U two that is equal to, इनके हमें कंपोनेंट करने पड़ेंगे बेटा। तो इस वी वन का कंपोनेंट करेंगे तो इधर कंपोनेंट क्या रहेगा, M one V one cos theta, इस डायरेक्शन में ही है तो M one V one cos theta. इसी तरीके से अगर आप M2 के कंपोनेंट करोगे तो इसका जो ये वाला कंपोनेंट आएगा बेटा, ये वाला कंपोनेंट क्या आ जाएगा, M two V two cos phi, तो वही लिखा हुआ है plus M two V two cos phi, सब इस डायरेक्शन में है तो इसलिए हमने सबके साथ सेम साइन लिखा है। अगर आप बहुत ध्यान से देख रहे हैं तो आपको समझ में आ रहा है कि जब हमने अलोंग एक्स तोड़ा और अलोंग वाई तोड़ा तो बेसिकली ये क्या हो गया, ये वन डायमेंशनल collision जैसा ही तो हो गया। भाई बेसिकली हो क्या रहा है कि दो डायमेंशंस में है, एक वाई में और एक एक्स में। तो आप सिंपल सी कहानी कर सकते हैं कि conservation of linear momentum single single dimension में लगा दीजिए। तो मैंने जब केवल एक्स में देखा तो केवल एक्स वाले कंपोनेंट काम कर रहे हैं, तो मुझे कुछ ऐसा फील होगा, मुझे कुछ ऐसी एनालॉगी बना सकता हूं कि ये एक तरीके से वन डी वाली इक्वेशंस हो गई, वन डी ही हो गया, क्योंकि केवल मुझे एक्स वाले कंपोनेंट काम में लेने हैं। और ऐसे ही जब मैं वाई वाले में लगाऊंगा तो मैं सिर्फ वाई वाले देखूंगा तो मुझे अगेन लगेगा कि वन डी हो रहा है वाई के अंदर। तो ऐसे ऑब्लिक को इक्वेशन बनाने के लिए हमने क्या किया, एक्स की वन डी में तोड़ दिया और वाई की वन डी में तोड़ दिया। तो ये तो लगा दिया मैंने एक्स में, ठीक है बेटा जी। अब अगर वाई में देखें तो वाई में कैसे लगाएंगे, अलोंग वाई एक्सिस। तो अलोंग वाई एक्सिस इनिशियली इन दोनों के तो कुछ है ही नहीं कंपोनेंट, मतलब दोनों का इनिशियल मोमेंटम वाई के अलोंग कितना है बेटा, जीरो। तो लिख दिया zero plus zero, this is for M one and this is for M two, बराबर। बाद में अगर देखें तो बाद में इस एम वन कंपोनेंट करोगे तो एम वन का एक कंपोनेंट आएगा ऊपर, कितना आएगा बेटा, M one V one sine theta, ऊपर आया है तो मैंने लगा दिया प्लस में M one V one sine theta. इसी के तरीके से अगर मुझे एम टू का लिखना होगा तो एम टू का एक कंपोनेंट आएगा नीचे और वो कितना आएगा, M two V two sine phi, और ये क्या आया है बेटा, नेगेटिव आया है क्योंकि ये नीचे है, तो मैंने मान लिया minus M two V two sine phi. सीधी सी बात है कि जब हमने अलोंग एक्स एक्सिस लिखा तो ये कुछ इस तरीके से हो गया, तो मैंने मान लिया कि ये डायरेक्शन पॉजिटिव हो गई बेटा, ठीक है। और जब मैंने वाई एक्सिस में लिखा तो मैंने क्या किया, केवल ये ऊपर वाला जो डायरेक्शन है इसको पॉजिटिव मान लिया। मेरे लिए ये एक सेपरेट वन डी हो गया और ये एक सेपरेट वन डी हो गया। और वन डी के लिए मैंने आपको बताया था कि आप वेक्टर साइन को अवॉइड कर सकते हैं, केवल किसी एक को प्लस बना लो और उसके ऑपोजिट को माइनस बना लो। तो वही हमने किया, अलोंग एक्स लगा दिया, अलोंग वाई लगा दिया। तो मैक्सिमम क्वेश्चंस तो हमारे इन दो इक्वेशन से सॉल्व हो जाएंगे जो हमारे सिलेबस में है। कई बार अगर मान लो collision elastic हुआ तो एक कहानी और हमें पता है कि अगर elastic collision है तो कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी भी हो जाएगा। मतलब इस केस की अगर कहानी बात करें तो kinetic energy initial of the system is equal to kinetic energy final of the system. तो वही लिखा हुआ है कि if collision is elastic then use C O M E, conservation of mechanical energy. और वो क्या कहेगा, अगर पोटेंशियल एनर्जी कांस्टेंट है तो केवल kinetic energy का जो सम इनिशियल ही है that is equal to kinetic energy का सम फाइनल। तो इनिशियल kinetic energy कितनी है, half M one U one square plus half M two U two square is equal to final हो गया half M one V one square plus half M two V two square. लेकिन जो ये kinetic energy conservation आपने लगाया है ये केवल और केवल कब लगेगा बेटा, जब collision elastic हो।
अगर किसी और collision की बात होगी, हालांकि हमारे सिलेबस में ऐसे सवाल नहीं होते हैं ऑब्लिक के इतने थोड़े टफ वाले जिसके अंदर हमें elastic के अलावा कोई और collision हो, पर अगर हो भी जाए तो हमारे पास एक इक्वेशन तो वही एक ब्रह्मास्त्र है, वो है ई। पर यहां लगाते वक्त हमें एक बात ध्यान रखनी पड़ेगी, वो क्या कि जो ई का फॉर्मूला था उसके अंदर था वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन। अगर आप पीछे पन्ने पलटे देखेंगे तो आपको पता लगेगा velocity of separation along line of impact. वहां पर मैंने एक लाइन लिखी थी जब हमने पहली बार इंट्रोड्यूस किया था ई को, कि velocity of separation along line of impact, कि हमें जो सेपरेशन की वेलोसिटीज लिखनी है वो लाइन ऑफ impact के अलोंग लिखनी है। वन डी के अंदर वो एक स्ट्रेट लाइन में ही होती थी, तो जो, जो वेलोसिटीज होती थी वही, वही बेसिकली लाइन ऑफ impact के अलोंग होती थी। लेकिन ऑब्लिक के अंदर लाइन ऑफ impact के अलोंग जो वेलोसिटीज होंगी उनका कोई कंपोनेंट होगा, वो नेट वेलोसिटी हो ऐसा जरूरी नहीं है। तो velocity of separation along line of impact upon हम बोल सकते हैं velocity of approach, velocity of approach along line of impact. तो जो ई का फॉर्मूला बनता है वो बेसिकली यहाँ पे जो यूज करेंगे वो हमें इस टर्म का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, अलोंग लाइन ऑफ impact. मतलब क्या? मतलब ये कि अगर मुझे कभी ई का इक्वेशन लगाना पड़े यहाँ पर तो मैं इस तरीके से नहीं लगा सकता कि E, E equals to simple मैं क्या कर दूं, V two minus V one upon U one minus U two. ये टोटल क्या है बेटा, रॉन्ग है। क्यों रॉन्ग है? क्योंकि जो we to और we one की वेलोसिटीज की बात करें, ये we to ये we one, ये लाइन ऑफ impact के अलोंग तो नहीं है। बेसिकली लाइन ऑफ impact तो क्या है बेटा, अगर आप ध्यान से देखेंगे लाइन ऑफ impact है ये, मतलब जो वेलोसिटीज इसके अलोंग आएंगी या फिर वेलोसिटीज का जो कंपोनेंट इसके अलोंग आएगा वही मेरे लिए एक इक्वेशन में काम में आएगा। तो जो ये तो ये तो नेट वेलोसिटीज है, ये नेट वेलोसिटीज है, ये तो ये तो काम नहीं आएंगी, इसलिए अगर ये यूज करेंगे तो ये टोटली गलत है। क्यों? क्योंकि यहां पर लाइन ऑफ impact के ही अलोंग वेलोसिटी लिखनी होती है। हालांकि ये बहुत ऐसी बात है जो हमारे सिलेबस में इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, लेकिन फिर भी हम याद रखेंगे कि ऑब्लिक के अंदर हम directly V two minus V one upon U one minus U two नहीं करेंगे, हमें जो वेलोसिटीज लिखनी होंगी या वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन या वेलोसिटी ऑफ अप्रोच लिखनी होंगे वो लाइन ऑफ impact के अलोंग लिखनी होंगे। तो सिंपल अगर सवाल होंगे हमारे केसेस में तो हमें सिंपली कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम लगाने होंगे, एक बार एक्स एक्सिस में और एक बार वाई एक्सिस में। और अगर collision elastic हुआ तो हम simple kinetic energy initial equal to kinetic energy final भी कर सकते हैं। तो इसी पे बेस कुछ सवाल देखते हैं बेटा आगे।
तो पहला क्वेश्चन हमारे सामने है कि दो मास पार्टिकल्स दे रखे हैं इक्वल मास के, एम और एम। जो पहला वाला मास पार्टिकल लेट सपोज ए वाला, वो 9 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से चल रहा है आगे, और दूसरा जो मास पार्टिकल है वो रेस्ट पे है। टक्कर के बाद, टक्कर के बाद कुछ इस प्रकार टक्कर हुई कि एम वन वाला we one speed से 30 डिग्री एंगल पे चला गया, अपने इनिशियल डायरेक्शन, इनिशियल डायरेक्शन से 30 डिग्री पे चला गया। और जो दूसरा एम वाला था, मतलब ये ए वाला मान लेते हैं और ये बी वाला मान लेते हैं, तो बी वाला जो मास पार्टिकल था वो भी 30 डिग्री डाउनवर्ड चला गया। मतलब ये तो था 30 डिग्री अपवर्ड और ये 30 डिग्री डाउनवर्ड चला गया। तो यहाँ से हमें एक बात समझ में आ गई कि टक्कर के बाद ये स्ट्रेट लाइन में तो नहीं है, टक्कर के बाद ये एक ही लाइन में नहीं है। इसका मतलब एक बात समझ में आ गई कि जो ये collision है ये ऑब्लिक collision है। तो यहाँ से एक बात समझ में आ गई कि जो ये collision है ये ऑब्लिक collision है। तो अगर ऑब्लिक collision है बेटा तो मुझे पता है सवाल सॉल्व कैसे करूंगा। सवाल सॉल्व करने का जो बेस्ट तरीका है वो क्या है कि सबसे पहले मुझे यूज करना होता है सी ओ एल एम, और सी ओ एल एम यहाँ पर हम दो डायरेक्शंस में लगा देंगे, अलोंग एक्स और अलोंग वाई। जब अलोंग एक्स लगाएंगे तो बेसिकली इसे वन डी की तरह सॉल्व करेंगे, और जब अलोंग वाई लगाएंगे तो इसे वाई के अलोंग वन डी मान के सॉल्व करेंगे। तो वही किया हुआ होगा। मान लो बेटा अगर मैं सॉल्यूशन की बात करूं, हम करके देखते हैं बेटा, मिलके करते हैं। आइए मैं अगर आपसे बोलूं अलोंग एक्स लिख के दिखाइए मुझे, कि बताओ अलोंग एक्स एक्सिस, मुझे अगर आप लिख के दिखाएं कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम, तो आप क्या बोलोगे फिर कि इसका हो जाएगा m into nine plus zero इस बराबर। बाद में मुझका इसका, मुझे इसका कंपोनेंट करना पड़ेगा। मैं इसे कंपोनेंट करूं बेटा तो मुझे पता है कि इसका ये वाला कंपोनेंट क्या आएगा, जिस तरफ थीटा उस तरफ कॉस, ये तो हम वेक्टर से पढ़ते हुए आ रहे हैं। तो ये जो एक वाला कंपोनेंट हो जाएगा ये हो जाएगा वी वन कॉस थर्टी, और इसी तरीके से अगर ये वाला कंपोनेंट करूं तो ये आ जाएगा वी वन साइन थर्टी। ऐसे ऐसे कंपोनेंट करेंगे तो एक कंपोनेंट आएगा यहाँ और एक कंपोनेंट आएगा यहाँ। इसको ब्रेक करें, जिस तरफ थीटा उस तरफ कॉस, तो ये हो जाएगा बेटा वी टू कॉस थर्टी और नीचे हो जाएगा ये वी वन साइन थर्टी। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं अब। तो मुझे पता है कि अगर मैंने अलोंग एक्स एक्सिस लिखा है तो मुझे पता है अलोंग एक्स एक्सिस लिखने के लिए मैं इस डायरेक्शन को पॉजिटिव मान रहा हूँ। तो ये हो गया m into nine plus zero इस बराबर। टक्कर के बाद ये वाला कहाँ जा रहा है बेटा, इधर, तो क्या लिखूंगा m v one cos thirty, yes और नो, तो आप बोलोगे यस। प्लस इसकी बात करें तो इसका भी कंपोनेंट कहाँ आ रहा है, इसी में आ रहा है, तो क्या रहेगा plus m v two cos thirty. तो ये आपको मोमेंटम लिखना आना चाहिए। आप में से बहुत लोगों ने एकदम सही लिखा होगा कि सिंपल अलोंग एक्स एक्सिस लिखने के लिए क्या किया, इनिशियली देखा एम इंटू नाइन ही है एक्स में पूरा और ये रेस्ट पे है, तो m into nine plus zero.
इनका लिखने के लिए हमें एक्स एक्सिस के अलोंग वेलोसिटी के कंपोनेंट करने पड़ेंगे। तो मैंने कंपोनेंट किया बेटा, ये हो गया we one cos thirty, क्योंकि हम जानते हैं जिस तरफ थीटा उस तरफ कॉस, ये हो जाएगा वी वन साइन थर्टी। इसी तरीके से वी टू को तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा वी टू कॉस थर्टी और ये हो जा-, ये हो जाएगा, इसे हम लिखे तो ये वी टू है बेसिकली, तो ये हो जाएगा वी टू साइन थर्टी और ये हो जाएगा वी टू कॉस थर्टी। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया, दोनों सेम डायरेक्शन में आए, मैंने इस डायरेक्शन को पॉजिटिव मान लिया है, तो ये हो जाएगा m into nine plus zero equal to M V one cos thirty plus M V two cos thirty. इसी तरीके से मैं अगर आपसे बोलूँ अलोंग वाई लिख के दिखाइए, तो अलोंग वाई एक्सिस भी अगर मुझे लिखना हो, अलोंग वाई एक्सिस, तो वाई एक्सिस का अलोंग कैसे लिखूंगा? इनिशियली दोनों का वाई एक्सिस में जीरो है, तो जीरो प्लस जीरो इस बराबर। अब अगर वाई एक्सिस में लिखना है तो मेरे को अगेन एक वन डी दिखेगा, तो अगर एक अगेन एक वन डी है तो किसी भी एक डायरेक्शन को पॉजिटिव और उसके ऑपोजिट नेगेटिव। तो मैंने मान लिया कि ये वाली पॉजिटिव है, तो वही मान लिया, मैंने मान लिया कि लेट सपोज ऊपर का जो डायरेक्शन है वो मेरे लिए पॉजिटिव है। तो सॉल्व कर दें तो टक्कर से पहले दोनों का वर्टिकल डायरेक्शन में momentum zero is equal to final इसका कहाँ है बेटा ऊपर, तो M V one sine thirty, ठीक है। बाद में क्या हो रहा है बेटा, बाद में ये क्या हो रहा है, ये वाला है नीचे, नीचे मतलब इसके लिए जो हम यूज करेंगे वो नेगेटिव यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे, नेगेटिव, क्योंकि ये नीचे है, मैंने ऊपर के डायरेक्शन को पॉजिटिव माना हुआ है, तो ये हो जाएगा minus M V two sine thirty degree. तो ये इस तरीके से मेरे पास दो इक्वेशन आ जाएगी, अलोंग एक्स और अलोंग वाई। अब अगर मुझे ये इक्वेशन लिखना आ गया तो ये तो physics हुआ, इसके बाद मेरे को सॉल्व करना केवल मैथ्स का पार्ट है, तो हम गणित लगाएंगे और इसको सॉल्व कर देंगे। तो आगे की स्लाइड में प्रिंटेड फॉर्म में मैंने यही किया हुआ है। देखिए सबसे पहले मैंने क्या किया, अलोंग एक्स लगाया, तो अलोंग एक्स लगाने में बेटा यही आएगी, ये हो गई अलोंग एक्स एक्सिस। अब अगर एक्सिस के अलोंग देखेंगे तो यहाँ से अगर सॉल्व करें इसको तो देखो बेटा ये एम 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 तबाह हो जाएगा, मतलब कट जाएगा, तो ये होगा nine is equal to V one cos thirty का वैल्यू क्या हो जाएगा, ये डिग्री में तो मान लो कॉस थर्टी डिग्री और ये भी है डिग्री, तो कॉस थर्टी का वैल्यू क्या हो गया बेटा रूट थ्री बाय टू। इस तरीके से यहाँ भी कॉस थर्टी का वैल्यू क्या होगी रूट थ्री बाय टू, तो यहाँ से root three by two common आ जाएगा, तो ये हो जाएगा V one plus V two into root three by two. अगर यहाँ से इस टू को इधर लेके चल जाए तो ये हो जाएगा V one plus V two is equal to eighteen by root three. तो ये जो हमारे पास हो गई, ये पहली इक्वेशन आ गई कि V one plus V two is equal to eighteen by root three. ये हमने लगाया बेटा अलोंग एक्स एक्सिस। फिर हमने पीछे देखा था कि अगर अलोंग वाई एक्सिस मुझे जाना होता है तो मुझे ये करना होता है, इस तरीके से मैं अलोंग वाई एक्सिस लिखता हूँ। तो अलोंग वाई एक्सिस क्या आएगा, जीरो बराबर M V one sine thirty degree minus m v two sine thirty degree. अब मुझे पता है कि यहाँ पर ये m साइन थर्टी और m sine thirty cancel out हो जाएंगे, तो क्या इधर लेके जाऊंगा तो, तो सिंपल क्या बचेगा, v one equal to v two. मतलब टक्कर के बाद दोनों ब्लॉक्स की या फिर दोनों जो स्फेरिकल बॉडीज है उनकी जो स्पीड है वो इक्वल होगी, v one equal to v two. तो इस v one equal to v two को यहाँ पुट कर दें तो हम निकाल सकते हैं वैल्यूज। We one और we to दोनों बराबर है, यहाँ पुट कर दे तो ये क्या हो जाएगा बेटा, सिंपल हो जाएगा eighteen by root three is equal to twice of v one, क्योंकि मैंने we to का वैल्यू पुट कर दिया we one के बराबर, तो ये हो गया टू we one. इस टू से इस एटीन को काट दें नाइन टाइम्स, तो यहाँ से मेरे पास सॉल्व आ गया बेटा क्वेश्चन करने पर we one equals to यहाँ से आ गया नाइन बाय रूट थ्री, और इसको सॉल्व करें तो ये सिंपल हो जाएगा थ्री रूट थ्री। अगर इसको हम सिंपल सॉल्व करें तो ये हो जाएगा थ्री रूट थ्री। ये वैल्यू आई है we one की मीटर पर सेकेंड, और यही किसके बराबर है बेटा, we to के बराबर है। तो जो फाइनल आंसर आ गया वो आ गया v one equal to v two equal to three root three metre per second. तो ऑब्लिक collision में हमने बेसिकली देखा जाए तो वही किया जो हम वन डी collision में कर रहे थे, बस फर्क इतना हुआ कि यहाँ one D in x and one D in y करके इक्वेशंस हमें बनानी है, और मैक्सिमम टाइप ऑफ जो क्वेश्चंस होते हैं हमारे सिलेबस में वो इसी पे बेसिस होंगे। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बेटा एक नोट लिखा हुआ है, ये बहुत अच्छी बात है, कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाता है हमारे लिए, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि if a particle collides obliquely, मतलब जो ये पॉइंट है वो ऑब्लिक collision के लिए है कि if a particle collides obliquely with a stationary identical mass, मतलब दूसरा मास जो है वो रेस्ट पे है और उसका मास पहले वाले मास के ही बराबर है। इलास्टिकली, इलास्टिकली मतलब यहां से पता लग गया कि E equals to one है, E equals to one. तो अगेन पढ़ते हैं कि if a particle collides obliquely with a stationary identical mass elastically, then after collision they always move perpendicular to each other. मतलब ये कहना चाह रहा है कि अगर कोई एक एम मास का ऑब्जेक्ट ऑब्लिकली एंड इलास्टिकली किसी सिमिलर मास के जो कि स्टेशनरी है उससे कोलाइड करता है, तो टक्कर के बाद दोनों बॉडीज एक दूसरे के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में मूव करती है। मतलब कुछ ऐसा कहना चाह रहा है ये कि इनिशियली कोई एक एम मास की कोई बॉडी है जिसकी रफ्तार है you one, वो इस तरीके से आ रहा है, और दूसरा सिमिलर ऑब्जेक्ट है, मतलब सिमिलर मास का है, आइडेंटिकल मास का है और वो रेस्ट पे है। तो और collision जो हो रहा है बेटा, अगर मैं बोलूँ collision तो ये हो रहा है, ये E equals to one है, मतलब ऑब्लिक भी है और elastic भी है। तो टक्कर के बाद मान लो एम जो इनिशियली वाला था वो v1 से यहाँ चला गया और दूसरा जो m है वो v2 से यहाँ चला गया, तो जो दोनों की बीच का एंगल होगा, मतलब ये थीटा वन एंगल ऊपर गया, ये थीटा टू एंगल ऊपर गया, तो ये दोनों हैं जो वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर जाते हैं, मतलब theta one plus theta two must be equal to 90 degree. तो सवाल केवल ये कहना चाह रहा है कि अगर ऐसी कहानी हो कि दोनों सेम मास के हों और एक रेस्ट पे हो, टक्कर elastic हो, तो उसके बाद जो दोनों जाएंगे वो फाइनली एक दूसरे के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जाएंगे, मतलब theta one plus theta equal to 90 degree होता है। तो कहानी याद रखने की वो ये है कि दूसरा ऑब्जेक्ट रेस्ट पे भी हो और सिमिलर मास का हो और जो टक्कर है वो ऑब्लिक और elastic हो। तो ये पॉइंट हमें याद रखना होता है। अब वैसे तो ये पॉइंट हमें डायरेक्टली याद रखना है, लेकिन फिर भी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं कि ये कैसे हो रहा होगा। तो देखिए बेटा, इसकी एक्सप्लेनेशन देखते हैं कि जब ये इसके पास आ गया होगा, मतलब मैं वो डायग्राम बनाना चाह रहा हूं कि जब ये बिल्कुल जस्ट कॉन्टेक्ट पे आ गया होगा, मतलब ये वाली बॉल यहाँ इसके जस्ट टच करने लग गई होगी, तो उस टाइम क्या कहानी हुई होगी। तो देखिए मान लो कि जब ये you one speed से आ रहा था, ये वाला तो रेस्ट पे था, ठीक है, मैं इनको नेमिंग कर दूं, मान लो ये है ए और ये है बी, ये हो गया ए और ये हो गया बी। तो देखते हैं कि इनिशियली ए वाला you one से आ रहा था और ये रेस्ट पे था, ठीक है। बेटा मुझे पता है कि दोनों को सेंटर्स को ज्वाइन करने वाली लाइन लाइन ऑफ impact है, मतलब जो ये लाइन होगी बेटा, ये जो लाइन है दोनों के सेंटर्स को ज्वाइन करने वाली लाइन, इसको मैंने लिखा हुआ है लाइन ऑफ impact. और जो वेलोसिटी है इस ए की वो है इस तरह, इस डायरेक्शन में you one से। तो सबसे पहले काम क्या करना पड़ेगा, मैं इस you one के कंपोनेंट कर लेता हूँ। मैंने क्या कर लिया, you one के कंपोनेंट कर लिए। You one के अगर मैं कंपोनेंट ब्रेक करूं, मैंने मान लिया बेटा लेट सपोज ये एंगल है थीटा, ये क्या है थीटा, तो इसके दो कंपोनेंट हो जाएंगे। इस तरफ जो कंपोनेंट आएगा वो क्या हो जाएगा, सिंपल हम बोलूँ ये जो कंपोनेंट आएगा इस डायरेक्शन में, लाइन ऑफ impact के अलोंग जो कंपोनेंट आया वो सिंपल क्या हो जाएगा बेटा, you one cos theta. और इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ये इसके ये जो एल ओ आई है इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो कंपोनेंट आएगा वो आ जाएगा you one sine theta. मतलब ये जो लाइन ऑफ impact है इसके अलोंग जो you one का कंपोनेंट आएगा वो आ जाएगा you one cos theta, क्योंकि मैंने ये एंगल थीटा मान लिया, और उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जाएगा you one sine theta. अब अगर बेटा फोकस करें केवल इस लाइन पर, केवल एल ओ आई पर फोकस करें, तो हमें एक बात पता है कि लाइन ऑफ impact वही लाइन होती है जिसके अलोंग collision के टाइम पर फोर्स लगते हैं, collision के दौरान फोर्सेस प्रोड्यूस होते हैं। मतलब लाइन ऑफ impact के अलोंग ही मोमेंटम चेंज होगा। भाई फोर्स बराबर क्या होता है, डीपी बाय डी टी।
तो अगर फोर्स ही इस लाइन के अलोंग लग रहे हैं तो जो कंपोनेंट होंगे मोमेंटम के या फिर जो मोमेंटम होगा वो इसी डायरेक्शन का ही तो चेंज होगा। तो हम कह सकते हैं कि जो वेलोसिटी चेंज हुई होगी वो इस डायरेक्शन की ही चेंज हुई होगी। तो हम कह सकते हैं कि भूल जाएं इस डायरेक्शन को, तो ये एक तरीके से हमारे लिए वन डी collision है। तो ये जो collision हो गया ये एक वन डी collision की तरह बिहेव करेगा। वन डी collision की तरह बिहेव करें तो सिंपल बात करें तो क्या हो रहा है, ए वाला you one cos theta की रफ्तार से आ रहा है। वो क्या रहा होगा बेटा, ए वाला जो बॉल है वो you one cos theta की रफ्तार से आगे आ रहा है, ये बी वाला है, ये इस तरीके से टकराएगा। दोनों का मास सेम है, दोनों का मास सेम है। अब अगर दोनों का मास सेम है और टक्कर elastic है, क्योंकि मुझे पता है कि ये क्या है, इक्वल्स टू वन, तो ये याद करो आप किसका पॉइंट बेटा, वन डी का याद करो पॉइंट कि जब दोनों का मास सेम होता था, जब दोनों का मास सेम होता है वन डी collision में और collision elastic होता है तो वेलोसिटीज एक्सचेंज हो जाती हैं, वेलोसिटीज एक्सचेंज हो जाती हैं। इस लाइन का मतलब यहीं लगाने की कोशिश कीजिए एलओआई का। एलओआई में अगर ये लाइन लगाएं तो एलओआई में क्या हो रहा है बेटा, ये ए वाला इनिशियल स्पीड से आ रहा है you one cos theta से, बी वाला है रेस्ट पे, तो दोनों का मास सेम और ई बराबर एक, दोनों का मास सेम ई बराबर एक, मतलब वन डी collision में सोचें तो टक्कर के बाद ए वाले की वेलोसिटी यहां पर जीरो और बी वाला आगे आने लग जाएगा। दोबारा देखें, लाइन ऑफ impact के अलोंग क्या होगा, ये ए वाला आया, बी वाला रुका हुआ था, ए वाला आया, बी वाला रुका हुआ था, अब ए वाला इस डायरेक्शन में रुक जाएगा और बी वाला इस डायरेक्शन में चलने लग जाएगा। तो टक्कर के बाद क्या होगा, टक्कर के बाद बी वाला इसी डायरेक्शन में चलने लग जाएगा। तो यही हुआ, बी वाला इसी डायरेक्शन में चलने लग गया। अब अगर बात करें ए की, तो ए के साथ क्या हुआ कि ए का जो ये कंपोनेंट आया इस तरीके से, ये आया, ये यहीं रुक गया, मतलब ए का इस डायरेक्शन में कंपोनेंट खत्म। लेकिन ए की अगर नेट वेलोसिटी देखें वो तो थी बेटा you one, उसका केवल एक कंपोनेंट खत्म हुआ है, उसकी जो परपेंडिकुलर डायरेक्शन का कंपोनेंट है वो तो जिंदा ही है। भाई हमें पता है कि collision के दौरान जो फोर्सेस लगे होंगे वो लाइन ऑफ impact पे ही लगे हैं, मतलब लाइन ऑफ impact के अलोंग ही वेलोसिटी का कंपोनेंट चेंज हुआ होगा, लाइन ऑफ impact के अलोंग ही मोमेंटम बदला होगा, तो उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में तो कोई फर्क नहीं पड़ा। मतलब ये जो ए वाला पार्टिकल था वो इस डायरेक्शन में जितने चल रहा था वो तो जीरो हो जाएगा, लेकिन ऊपर भी तो कोई कंपोनेंट था, टक्कर के बाद क्या होगा, ये कंपोनेंट तो जीरो, लेकिन ऊपर वाला कंपोनेंट इसे कहां ले जाएगा, ऊपर। तो टक्कर के बाद क्या हो जाएगा बेटा, सिंपल टक्कर के बाद हम कह सकते हैं कि ये होने वाला है कि ए वाला तो कहां चला जाएगा ऊपर, और बी वाला कहां चला जाएगा नीचे, बी वाला कहां चला जाएगा नीचे, और ए वाला कहां चला जाएगा ऊपर। और अगर दोनों के बीच में एंगल देखें तो दोनों के बीच में एंगल था 90 डिग्री, तो जो ये एंगल बनेगा ये एंगल क्या है बेटा 90 डिग्री।
इसलिए हम कह सकते हैं कि दोनों बॉल्स ए और बी एक दूसरे के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जाएँगी। दोबारा सुन लें, हो क्या रहा है कि एल ओ आई के अलोंग ही वेलोसिटी बदली, तो एल ओ आई के अलोंग ए वाला इस, इस कंपोनेंट से आया और यहाँ इसने अपना एक कंपोनेंट खत्म कर दिया और ये बी वाला इस डायरेक्शन में चलता गया। लेकिन इस ए वाले के पास परपेंडिकुलर डायरेक्शन में भी एक कंपोनेंट था, तो ये उससे आगे चला जाएगा और बी वाला नीचे चला जाएगा। इस तरीके से जाएँगे, ये इस तरीके से, इस तरीके से गए तो इनके बीच में एंगल था 90 डिग्री। कितना था? 90 डिग्री। इसलिए हम कह सकते हैं कि टक्कर के बाद इनके बीच का जो एंगल होगा जिस पे मूव करेंगे वो होगा 90 डिग्री। तो ये सिंपल सी कहानी है जिसमें हमें याद रखना है कि ऑब्लिक collision हो, elastic हो और दूसरा मास रेस्ट पे हो, दूसरा मास रेस्ट पे हो, आइडेंटिकल मास हो, तो टक्कर के बाद दोनों एक दूसरे के 90 डिग्री पर ही मूव करते हैं। तो कई बार डायरेक्ट सवाल आ जाता है बेटा, वो सवाल भी हम देख लेते हैं नेक्स्ट स्लाइड में कि a ball of mass of 4 kg is moving with speed 5 meter per second, collide obliquely and elastically. तो यहाँ पर लाइन लिखी हुई है obliquely and elastically with similar stationary ball V। तो यहाँ समझ में आ गया कोई दूसरी बॉल है आइडेंटिकल मास की, वो रेस्ट पे है, उससे ऑब्लिकली और इलास्टिकली कोई एक बॉडी है जो 4 किलो की, वो 5 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से आ रही थी, वो टक्कर खाती है। बोला गया कि if joining line of their centres makes 30 degree angle from the direction of A, तो एक बात तो समझ में आ गई कि ए वाला कहीं यहाँ मूव कर रहा है तो उसके 30 डिग्री का एंगल बनाती है ज्वाइनिंग लाइन, मतलब जो ज्वाइनिंग लाइन ऑफ सेंटर से वही लाइन ऑफ impact है वो 30 डिग्री का एंगल बना रही है। Then after collision at what angle ball A will move from its initial direction. तो बताइए इनिशियल डायरेक्शन से टक्कर के बाद ए वाली बॉल कितने एंगल पे मूव करेगी, वो हमें बताना है। तो सिंपल इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सबसे पहले हम डायग्राम देख लेते हैं। तो डायग्राम बनेगा बेटा मान लो इस तरीके से, मान लो ए वाली बॉल थी जो 5 मीटर पर सेकेंड से आ रही थी, बी वाली बॉल इनिशियली रेस्ट पे है। बहुत बढ़िया, सवाल ने जो कहा वही कहा, वही लिखा। अब लाइन ऑफ impact ये हो गई बेटा, क्योंकि सेंटर्स को ज्वाइन करने वाला लाइन स्फेरिकल bodies के लिए लाइन ऑफ impact. ये जो लाइन ऑफ impact है ये एक ही इनिशियल डायरेक्शन से 30 डिग्री का एंगल बना रही है, तो वो बना दिया हमें 30 डिग्री का एंगल। ठीक है भैया, बहुत बढ़िया। मैंने देखा collision है ई बराबर 1, मतलब elastic collision, और हो रहा है ऑब्लिक collision, और हो रहा है ऑब्लिक collision. तो मैंने वो नोट लगा के देखा तुरंत कि जब दोनों का मास सेम, एक बॉडी स्टेशनरी और collision oblique and elastic, तो टक्कर के बाद दोनों एक दूसरे के 90 डिग्री पर ही जाएँगे। तो हमसे यही तो पूछा गया है कि ए वाला अपनी इनिशियल डायरेक्शन से कितने एंगल पे गया, मतलब जो मुझसे पूछा गया है वो क्या पूछा गया है, थीटा 2। और मुझे पता है कि theta 2 plus 30 degree that is equal to क्या होगा, 90 डिग्री। तो वही हमने देखा बेटा सॉल्यूशन में, सॉल्यूशन में हमने यही लिखा हुआ है सिंपल, क्या कि अगर ध्यान से पढ़े आप, तो इसके अंदर मैंने लिखा हुआ है कि अगर सिंस ई बराबर वन एंड एम वन बराबर एम टू बराबर एम, ई बराबर भी एक है और एम वन बराबर एम टू बराबर एम है और collision ऑब्लिक है, तो theta one plus theta two जो होगा वो 90 डिग्री के बराबर हो जाएगा। यहाँ पर थीटा वन का वैल्यू हमें दे रखा है 30 डिग्री, तो here theta one equal to 30 degree and theta two equal to let suppose मान लेते हैं थीटा, तो थीटा बराबर क्या हो गया 90 degree minus 30 degree that is equal to 60 degree. तो हम कह सकते हैं कि जो थीटा हमसे पूछा गया है वो जो थीटा होगा इसे हम थीटा टू मान रहे हैं या फिर हम थीटा मान रहे हैं, वो जो एंगल आएगा वो आएगा 60 डिग्री, क्योंकि 60 plus 30 that is equal to 90 degree. तो कई बार वो सिंपल नोट पर भी क्वेश्चन आ सकता है, तो इसलिए वो नोट हमें याद होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है बेटा, ये भी एक तरीके का सवाल है जिसमें दीवार से collision हो रहा है, तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। A ball of mass m is projected at angle theta with vertical as shown in figure. ठीक है भाई, एक बॉल है जो वर्टिकल से थीटा एंगल पर नीचे आ रही है, तो हमें बताना है कि velocity first after collision, velocity first after collision, angle at which particle ball will go. पहले तो हमें निकालना है वेलोसिटी फर्स्ट आफ्टर collision, मतलब टक्कर के बाद बॉल की वेलोसिटी क्या होगी। भाई क्या पता आगे जाकर टक्कर और हो रही होगा, हमें सिर्फ क्या निकालना है, हमें निकालना है कि पहली बार जो टक्कर हुई होगी उसकी वेलोसिटी क्या हुई है। ठीक है, और पूछा गया angle at which particle ball will go, किस एंगल पर जो बॉल है टक्कर के बाद जाएगी। तो सबसे पहले एक बात देखिए बेटा कि अगर आपको याद हो स्पेशल केसेस collision के, तो दीवार से collision मैंने वहां भी किया था, लेकिन वहां एक खास बात थी कि वो हमने केवल हेड ऑन collision पढ़ा था, या यूं कहें वन डायमेंशनल collision पढ़ा था। उसके अंदर केवल इस तरीके से collision था, लाइन ऑफ impact के अलोंग ही टोटल वेलोसिटी थी। तो मैंने कहा था कि अगर ऐसे आया, दीवार से टकराया, भारी मास से टकराया तो लौट जाता है, और याद करो आंसर आया था ई इंटू you से लौट जाता है। वो कहानी ई इंटू you लगा पाई, क्यों? क्योंकि पूरी की पूरी जो यू थी वो लाइन ऑफ impact के अलोंग थी। यहां पर बेटा you velocity जो है वो इस लाइन के अलोंग है, और मैंने आपको बताया था कि दीवार के केस में दीवार पर जो परपेंडिकुलर होता है वही बेसिकली लाइन ऑफ impact होता है। याद करो पहला लेक्चर जब मैंने आपको लाइन ऑफ impact पढ़ाया था, मैंने वहां पर लिखाया था कि दीवार पर परपेंडिकुलर जो होता है वही उसके लिए लाइन ऑफ impact होता है। तो इस केस में लाइन ऑफ impact है ये। तो हम ये नहीं कह सकते कि वेलोसिटी सीधी हो जाएगी ई इंटू you, ये तो सरासर क्या हो गया, गलत। क्यों? क्योंकि यहां पर जो ये यू है वो लाइन ऑफ impact के अलावा नहीं है, तो ये लगाना तो गलत है, इसे हम बिल्कुल नहीं लगा सकते, ये गलत है। तो अब कैसे करें सर? तो बस वही करना है, मुझे लाइन ऑफ impact को पकड़ लेना है और लाइन ऑफ impact के अलोंग ही मुझे कहानियां लगानी है, क्योंकि ई का जो फॉर्मूला होता है उसमें velocity of separation along line of impact होता है, upon velocity of approach along line of impact होता है।
तो सबसे पहले काम तो यही किया कि मेरा पहला धर्म यही रहा कि सबसे पहले कंपोनेंट तोड़ लेते हैं। तो आइए मिलेगा कंपोनेंट करते हैं। तो कंपोनेंट कैसे करना है बेटा कि मान लो ये कंपोनेंट हो गया, ये कंपोनेंट हो गया, ठीक है। ये एंगल वर्टिकल से थीटा, तो यहाँ भी ये वर्टिकल से कितना एंगल हो गया, थीटा। तो ये वाला जो कंपोनेंट हो गया बेटा, जिस तरफ थीटा उस तरफ कॉस, तो ये वाला कंपोनेंट हो गया, ये यू है ना, तो सिंपल ये क्या बन जाएगा बेटा, you cos theta. और ये जो कंपोनेंट है ये हो जाएगा बेटा u sine theta. Yes और नो? सिंपल क्या किया, इस u के दो कंपोनेंट कर लिए, इस तरफ हो गया u cos theta और ये हो गया u sin theta. और टक्कर के बाद मैंने मान लिया कि लेट सपोज ये अल्फा एंगल पे गया, कितने एंगल पे गया, अल्फा एंगल पे गया। तो मैंने मान लिया कि अगर ये अल्फा एंगल पे गया तो फाइनली ये वर्टिकल से अल्फा एंगल बना रहा है। तो अल्फा एंगल बनाने के बाद ये कुछ we dash आई होगी और इस we dash की ही वैल्यू मुझसे पूछी है। तो सिंपल मैंने क्या किया बेटा, उस we dash के भी दो कंपोनेंट कर लिए, ये वाला कंपोनेंट और ये वाला कंपोनेंट। एक कंपोनेंट हो जाएगा ये वाला और एक कंपोनेंट हो जाएगा ये वाला। अब अगर हम लाइन ऑफ impact के अलोंग देखें, मतलब मैं इसको अगर इस तरीके से देखूं, ये मेरे पास एक लाइन है लाइन ऑफ impact, तो लाइन ऑफ impact के अलोंग जो वेलोसिटी है इनिशियली वो बेटा क्या है इस बॉल की, वो इस बॉल की जो इनिशियल वेलोसिटी है वो है u cos theta. और मुझे पता है कि ये दीवार है और इस दीवार का कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन ई है। मैं केवल बात कर रहा हूं एल ओ आई के अलोंग, तो एल ओ आई के अलोंग, अलोंग ये अगर u cos theta से आ रहा है तो टक्कर खाने के बाद ये बॉल इस तरीके से ऊपर जो जाएगी वो जाएगी किससे, E into U cos theta से, क्योंकि टक्कर के बाद क्या होता है, E इंटू you से लौटती है। तो अगर मैं u cos theta से आ रही है तो टक्कर के बाद E इंटू you से लौटेगी, मतलब वर्टिकल वाला जो कंपोनेंट है वो टक्कर के बाद E U cos theta हो जाएगा। तो भैया वर्टिकल की तो बात हो गई, वर्टिकल में अगर u cos theta से गया तो E u cos theta से लौट जाएगा। क्यों? क्योंकि वर्टिकल वाला जो कंपोनेंट है उसी के अलोंग लाइन ऑफ impact है, और हम जानते हैं कि लाइन ऑफ impact के अलोंग ही फोर्सेज जनरेट होते हैं, और अगर लाइन ऑफ impact के अलोंग ही फोर्सेज जनरेट होते हैं तो हम कह सकते हैं लाइन ऑफ impact के अलोंग ही मोमेंटम चेंज हुआ होगा। अगर लाइन ऑफ impact के अलोंग ही मोमेंटम चेंज हुआ होगा तो हॉरिजॉन्टल मोमेंटम में तो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। क्यों भाई? क्योंकि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में तो मोमेंटम चेंज तब होता जब उस पर उस, उस लाइन के अलोंग कुछ फोर्स लगता। उस लाइन के अलोंग तो कोई फोर्सेज ही नहीं है पूरी टक्कर में, तो अगर फोर्सेज जीरो तो चेंज इन मोमेंटम जीरो, मतलब वेलोसिटी का ये कंपोनेंट जो इनिशियली रहा, मोमेंटम का ये कंपोनेंट जो इनिशियली रहा, वही मोमेंटम का कंपोनेंट फाइनली रहेगा। किस डायरेक्शन में? एक्स डायरेक्शन में। तो उसी को बेटा थ्योरेटिकली मैंने लिखा हुआ है, ध्यान से देखना।
पढ़ते हैं आगे क्या लिखा है कि since the floor exert a force on the ball, since the floor, जो ये फ्लोर है, exerts a force on the ball along the normal. Along the normal क्यों बोला बेटा? अलोंग द नॉर्मल इसलिए बोला कि ये अलोंग द नॉर्मल ही क्या है, इसकी लाइन ऑफ impact, और लाइन ऑफ impact के, के ही पड़ी या लाइन ऑफ impact की डायरेक्शन में ही तो टक्कर के दौरान फोर्सेस प्रोड्यूस होते हैं। तो वही लिखा हुआ है along the normal during the collision, so horizontal component of velocity remains same. तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट क्यों सेम रहा? हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इसलिए सेम रहा क्योंकि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं है, and only the vertical component changes, only vertical component change होंगे। क्यों? क्योंकि लाइन ऑफ impact है, क्योंकि वर्टिकल जो कंपोनेंट है उसी पर ही लाइन ऑफ impact है। तो वही लिखा बेटा कि टक्कर के बाद सिंपल क्या किया मैंने कि जो वेलोसिटी निकालनी हो मुझे फाइनली मान लो इसको मैंने we dash माना है, तो जो ये we dash निकल के आती वो बेसिकली क्या निकल के आती, वो निकल के आती ये वाला कंपोनेंट। मैंने मान लिया कि we dash x का कंपोनेंट का square plus V dash Y का स्क्वायर का अंडर रूट, ये निकल के आता बेटा। अब मुझे पता है हेयर जो we dash x निकल के आया, एक्स मतलब ये वाला डायरेक्शन, तो इसमें तो मोमेंटम बदला ही नहीं। वो देखो पीछे हमने देखा कि मोमेंटम अगर you sine theta था तो टक्कर के बाद भी इधर कितना रहा, u sine theta, horizontal component नहीं बदलेगा। तो वही लिखेंगे यहाँ पर भी हम सिंपल क्या कि जो you x होगा वो बेसिकली क्या हो जाएगा, you sine theta, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा। और जो we dash Y निकल के आएगा बेटा, तो वो हमने पीछे देखा भी we dash जो वाई निकल के आया था वो क्या निकल के आया, E times of U cos theta. तो वही हम पुट कर देते हैं, ये हो जाएगा E times of U cos theta. इन दोनों वैल्यूज पे आप पुट कर देते हैं, तो इसको अगर यहाँ पुट कर दें तो देखो यह बन के आ गया v dash is equal to simple क्या हो जाएगा v x, v dash x. तो we dash x से क्या हो गया ई you cos theta का whole square plus v dash y, v dash y क्या रहेगा you sine theta, क्योंकि इसमें कोई चेंज नहीं रहा। सिंपल मैंने क्या किया कि v dash x, v dash x कितना रह गया you sine theta, और we dash Y है वो क्या हो गया ई you cos theta. इसको इसका स्क्वायर रूट कर देंगे तो ये मेरे पास आ गई स्पीड जो मुझे निकालनी थी। अब बात करनी है मुझे अल्फा एंगल भी निकालना है कि अल्फा एंगल निकालना हो तो अल्फा एंगल कैसे निकालूंगा बेटा, ये जो अल्फा एंगल निकालना है तो इस ट्रायंगल को अगर देखें तो इस ट्रायंगल में अल्फा क्या होगा, बेसिकली अल्फा हो जाएगा ये, ये वाला वेक्टर की लेंथ। तो ये वाला वेक्टर की लेंथ क्या है you sine theta, क्योंकि देखो ये वाला वर्टिकल क्या है, ये हॉरिजॉन्टल में कंपोनेंट कितना है you sine theta, तो u sine theta upon E U cos theta, ऐसे लिख दे इसको। टेन अल्फा बराबर क्या हो गया v dash y V dash x लिखे इसको, एक्चुअली क्या लिखे बेटा, V dash x upon V dash Y, क्योंकि आप याद रखो कि अगर वाई से कंपोनेंट निकालना है, वाई डैश से कंपोनेंट निकालना है तो वाई वाला, वाई वाला कंपोनेंट कहाँ आता है, नीचे, तो V dash x upon V dash Y, V dash x का वैल्यू क्या है, u sine theta upon V dash Y का वैल्यू क्या है, यू कॉस थीटा, ये रख दिया। यहाँ पर आप रखेंगे तो इसे यू से u cancel, sine by cos बन गया टेन थीटा, तो टेन अल्फा बराबर क्या हो गया, टेन थीटा बाय ई। तो इसे आप याद भी रख सकते हैं कि जब दीवार से वर्टिकल से अगर कोई बॉल थीटा एंगल से टकराती है तो टक्कर के बाद वर्टिकल से टेन अल्फा बराबर टेन थीटा बाई इक्वेशन के बेसिस पर वो मूव करती है। मतलब जो अल्फा का वैल्यू निकल के आता है, यहाँ से अल्फा निकालें तो वो निकल के आता है tan inverse tan theta by E, इतने एंगल पर वर्टिकल से वो बॉल लौट जाती है। तो ये बेसिकली एक तरीके से हमारे पास एक कॉन्सेप्ट है कि अगर टू डायमेंशनल के अंदर ऑब्लिक के अंदर दीवार से collision होता है तो हमें जो कंपोनेंट बदलना है वो केवल लाइन ऑफ impact का बदलना है, लाइन ऑफ impact के परपेंडिकुलर डायरेक्शन का कोई कंपोनेंट चेंज नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है बेटा कुछ एनालिटिकल क्वेश्चंस। कुछ क्वेश्चंस हैं जिनके अंदर हम केवल एनालिसिस करेंगे, हम देखेंगे कि जो हमने थ्योरी पढ़ी थी उस थ्योरी का यूज किस प्रकार से हम करें। चलिए मिलके करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं कि in the diagram given below the horizontal line represent the path of a ball coming from left and hitting another ball which is initially at rest. The other two lines represent the path of the two balls after the collision. ठीक है, which of the diagram shows a physically impossible situation? मतलब ये कहना चाह रहा है कि हमारे पास कुछ डायग्राम्स हैं, उन डायग्राम्स में हमें इनिशियल मोमेंटम की डायरेक्शन दे रखी है और फाइनली कुछ मोमेंटम की डायरेक्शन दे रखी है, और मुझसे पूछा गया कि बताइए इनमें से कौन सा जो फिगर है वो फिजिकली इम्पॉसिबल है। तो बेसिकली कुछ क्वेश्चंस हैं वो हम देखते हैं वन बाय वन। तो पहला है हमारे पास ये वाला, कुछ इस तरीके से कोई रिप्रेजेंटेशन है, इसको समझिए पहले क्या है। ये जो डायरेक्शन है ये बेसिकली है इनिशियल मोमेंटम की डायरेक्शन, और जो ये डायरेक्शन है ये है फाइनल मोमेंटम का डायरेक्शन। मैं बोल सकता हूँ ये इनिशियल मोमेंटम है और ये फाइनल मोमेंटम है। तो अगर हम सिंपल सी बात करें, टक्कर के अंदर हम जानते हैं कि इनिशियल मोमेंटम जिस डायरेक्शन में है, फाइनल मोमेंटम जो नेट होना चाहिए वो भी इसी डायरेक्शन में होना चाहिए। इस पर्टिकुलर केस में बात करें तो मोमेंटम कंजर्व होता है हर प्रकार के collision में। तो अगर टक्कर हो रही है तो इनिशियल मोमेंटम अगर इस डायरेक्शन में है तो टक्कर के बाद भी इनिशियल मोमेंटम जो टोटल होना चाहिए, सॉरी टक्कर के बाद जो फाइनल मोमेंटम होना चाहिए वो भी इस डायरेक्शन में ही होना चाहिए। तो देखते हैं ये पॉसिबल है या नहीं है। तो हम देखते से नहीं बताएंगे, या आप देखेंगे तो कुछ एंगल्स पे हैं तो हमें इनके कंपोनेंट्स करके देखना पड़ेगा। तो देखते हैं। तो मैंने देखा कि इनिशियली ऐसा होना चाहिए, तो मैं फाइनल वाले को देख लेता हूं कि क्या ये कभी ऐसा आउटकम दे सकता है। अगर दे सकता है तो पॉसिबल है, और अगर नहीं दे सकता तो ये फिजिकली इम्पॉसिबल है।
तो देखते बेटा, तो मैं बनाता हूं इसको। तो ये तो मुझे पता है कि इनिशियली ऐसा होना चाहिए, इस वाले केस को बनाते हैं तो एक है इस तरीके से, एक इस तरीके से है और एक इस तरीके से नीचे जा रहा है इस तरीके से। देखना है कि क्या ये पॉसिबल है क्या, कि नेट कहाँ जाए, इस डायरेक्शन में आ जाए। देखते हैं, मान लो बेटा इसे कंपोनेंट करें तो एक कंपोनेंट आ जाएगा इस डायरेक्शन में और एक कंपोनेंट आ जाएगा इस डायरेक्शन में। ऐसे इसको ब्रेक करें, एक कंपोनेंट नीचे और एक कंपोनेंट इधर आ जाएगा। अब अगर आप ध्यान से देखें तो ऐसा हो सकता है कि ये वाला कंपोनेंट खत्म कर दे ये वाले कंपोनेंट को, हो भी सकता है। और ऐसा भी हो सकता है कि नेट मोमेंटम इधर बच जाए, ये वाला कंपोनेंट इस वाले कंपोनेंट को खा जाए। मतलब, मतलब ये कि हमें पता है कि चारों डायरेक्शन में मोमेंटम के कंपोनेंट आ रहे हैं, तो हमें देखना है कि क्या ऐसा हो सकता है कि नेट आगे बचे। बिल्कुल हो सकता है। कैसे? अगर मान लो ये चार हो, ये दो हो, ये तीन हो और ये दो हो, तो हम कह सकते हैं कि इस दो से ये दो कैंसिल आउट हो गया और इन दोनों से देखें तो नेट मोमेंटम आगे बच जाएगा। मतलब ये जो collision है ये फिजिकली पॉसिबल है। ऐसा हो सकता है कि टक्कर के बाद दोनों बॉल्स का पाथ ऐसा हो। क्यों? क्योंकि ऐसा केस जरूर बन सकता है जब काट पीट के नेट मोमेंटम इस डायरेक्शन में आए। तो ऐसे ही हमें हर केस को चेक करना है। अगला और देखते हैं बेटा, नेक्स्ट है ये क्या कि या क्या ये पॉसिबल है। तो मुझे पता है कि इनिशियली कहाँ है बेटा, इस डायरेक्शन में, आई कैप डायरेक्शन में। तो देखते टक्कर के बाद भी जा सकता है क्या। तो देखो एक बन रहा है बेटा इस डायरेक्शन में, ठीक है, और एक जा रहा है इस डायरेक्शन में। देखते हैं कि क्या ये ऐसा हो सकता है कि आउटकम पॉसिबल है। तो देखते हैं, कंपोनेंट कर दें, एक कंपोनेंट आ जाएगा बेटा इधर, इसका भी, और एक कंपोनेंट आ जाएगा ऊपर। सिमिलरली इसके कंपोनेंट ब्रेक करें तो इसका भी एक कंपोनेंट आ जाएगा इधर और एक कंपोनेंट आ जाएगा नीचे। बोला गया कि क्या ऐसा हो सकता है कि आगे बचे? बिल्कुल हो सकता है। मान लो कि ये इसका कंपोनेंट टू बन जाए, ये टू बन जाए, तो ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएंगे, तो नेट मोमेंटम कहाँ बच जाएगा, आगे। तो इस वाले केस में भी पॉसिबल है कि नेट मोमेंटम आगे बने, तो हम कह सकते हैं कि यस, ये वाली सिचुएशन पॉसिबल है, यस पॉसिबल, ये वाली सिचुएशन जो है वो पॉसिबल है। पीछे वाले की बात करें तो यहाँ भी बोल सकते हैं यस पॉसिबल, ये भी पॉसिबल है। हमें जो बताना है सवाल में वो बताना है इम्पॉसिबल, कि कौन सी सिचुएशन इम्पॉसिबल है। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, अगला इस तरीके से कि ऐसा कुछ पॉसिबल है क्या, तो उसके लिए देखते हैं। तो अगर यहाँ पे बनाए बेटा तो देखो मेरे पास जो है वो है इस डायरेक्शन में, एक है इस डायरेक्शन में और एक है स्ट्रेट लाइन में, ये इस तरीके से। इसके कंपेयर करके देखते हैं कि ऐसा फिजिकली पॉसिबल है कि टक्कर के बाद नेट आगे बचे। तो देखो बेटा इसको तोड़ें तो इसका एक कंपोनेंट आ जाएगा आगे और एक कंपोनेंट चला गया इधर। तो ऐसा तो हो सकता है कि नेट यहां बचे, कब? जब ये वाला खत्म हो।
अब ये वाला खत्म करने के लिए तो नीचे कोई ना कोई चाहिए था, मतलब नीचे कोई कंपोनेंट ही नहीं है। अब अगर नीचे नो कंपोनेंट, कोई कंपोनेंट ही नहीं है, मतलब जो ये y में बचा होगा, इस y में जो बचा होगा ये खत्म ही नहीं होगा। और अगर ये खत्म ही नहीं होगा मतलब नेट मोमेंटम इस डायरेक्शन में नहीं बचेगा। भाई सिंपल सी बात है कि नेट मोमेंटम x में बचाना है, तो नेट मोमेंटम x में कब बचाएंगे? जब y वाले कैंसिल आउट हो जाएं। हर केस में y वाले कैंसिल आउट हो सकते थे, इसमें भी हुए, इससे पहले वाले केस में भी हुए, पर यहां पर अगर y में देखें तो इसका एक कंपोनेंट रहेगा बेटा ऐसे ऊपर, तो उस ऊपर वाले कंपोनेंट को तो कोई कैंसिल आउट ही नहीं कर पाएगा। मतलब जो नेट मोमेंटम में प्रॉब्लम करेगा वो ये कंपोनेंट करेगा। क्यों? क्योंकि ये कंपोनेंट बचा रहेगा। हम लिख सकते हैं बचा रहेगा। अब अगर ये कंपोनेंट बचा रहा तो नेट मोमेंटम एक्स डायरेक्शन में नहीं रहेगा। तो सिंपल सी बात हो गई कि ये वाला collision जो है वो फिजिकली इम्पॉसिबल है। तो इस केस में लिखेंगे इम्पॉसिबल, कि जो आंसर होगा वो बेसिकली ये होगा, क्योंकि ये वाला जो collision है वो इम्पॉसिबल है, क्योंकि वर्टिकल डायरेक्शन में भी कोई कंपोनेंट बचा रहेगा। ऐसे एक और ऑप्शन है मान लो फोर्थ की, क्या ये फोर्थ वाला पॉसिबल है क्या? तो फोर्थ वाले को भी चेक कर लेते हैं। फोर्थ वाले को बेटा चेक करें तो देखो सिंपल एक कंपोनेंट कहाँ है बेटा, एक कंपोनेंट है एकदम स्ट्रेट डायरेक्शन में इस तरीके से ऊपर, और एक कंपोनेंट है यहाँ कहीं। तो देखते हैं क्या एक पॉसिबल है क्या। तो देखो बेटा इस, इसको ब्रेक करने की जरूरत है नहीं, इसको ब्रेक कर लेते हैं। तो इसका एक कंपोनेंट जाएगा यहाँ और एक कंपोनेंट जाएगा यहाँ। क्या पता ये कंपोनेंट और ये कंपोनेंट एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दे, मतलब ऐसा पॉसिबल है कि वाई वाले कैंसिल आउट हो जाएं और केवल किसमें बच जाए, एक्स में। अगर वाई वाले कंपोनेंट कैंसिल आउट हो जाएंगे तो केवल कहाँ बच जाएगा, एक्स में। तो बिल्कुल ये भी पॉसिबल है। तो इस केस में क्या लिखेंगे, यस पॉसिबल। तो सवाल ने जो पूछा था वो पूछा था इम्पॉसिबल कौन है, तो जो इम्पॉसिबल वाला हुआ वो हुआ ये थर्ड। थर्ड जो collision है वो इम्पॉसिबल है, क्योंकि उसमें टक्कर के बाद वाई वाला कंपोनेंट जो होगा वो बचा रहेगा। तो ऐसे इसमें हर ऑप्शन के हिसाब से हम चेक करते हैं, इसलिए इसको मैंने एनालिटिकल कंडीशन में डाला है। या हम one by one cases check कर रहे हैं कि किस डायरेक्शन में या फिर किस केस में जो नेट मोमेंटम है वो वेक्टर के साथ इक्वल रहेगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एक और क्वेश्चन है बेटा कि a body moving towards a body of finite mass. कोई भी बॉडी है वो मूव कर रही है किसी फाइनाइट मास की बॉडी के अबाउट जो कि रेस्ट पे है, ठीक है। Collides with it, it is impossible that, हमसे बोला गया कि a body moving towards a body of finite mass at rest, कि कोई एक बॉडी है, एक बॉडी रेस्ट पे और एक कोई बॉडी है वो इसको कोलाइड करती है, तो इनमें से कौन सा इम्पॉसिबल है?
पहला है both bodies come to rest, तो भाई ये तो नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि अगर मान लो ये केस को देखें तो ये कुछ ऐसा ही तो केस हो गया कि मान लो ये कोई एम वन मास का है, ये you speed से आ रहा है और एक collision करता है किसी एम टू मास से जो कि रेस्ट पे है, जो कि रेस्ट पे है। अगर ये रेस्ट पे है तो टक्कर के बाद ऐसा हो सकता है कि ये कुछ इस तरीके से चले। ये हमारा बेसिक डायग्राम होता है, ठीक है बेटा, ये हमारा बेसिक डायग्राम होता है जिसको हम बेसिक मान रहे हैं। और सवाल की लैंग्वेज के अकॉर्डिंग इसकी वेलोसिटी इनिशियली रेस्ट पे है, ये एम वन you one से चल रहा है और इस तरीके से बन गया। तो टक्कर से पहले देखें तो इनिशियल मोमेंटम इस डायरेक्शन में तो बच ही रहा है, बच रहा है, तो टक्कर के बाद भी इस डायरेक्शन में ही मोमेंटम बचना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं हो सकता कि मोमेंटम इस डायरेक्शन में तो है इनिशियली और बाद में दोनों रेस्ट पे हो जाएं, क्योंकि अगर बाद में दोनों रेस्ट पे हो गए तो नेट मोमेंटम जीरो हो गया, तो पहला केस इंपॉसिबल हो गया, both bodies come to rest, तो हाँ ये इंपॉसिबल केस है। सेकंड है both bodies move after collision, हाँ ये पॉसिबल है कि दोनों bodies आफ्टर collision move करें। क्यों? क्योंकि मोमेंटम कंजर्वेशन है, क्या पता मूव करने के बाद भी दोनों का मोमेंटम कंजर्व हो रहा हो, टक्कर से पहले और टक्कर के बाद। फिर है the moving body stops and body at rest starts moving, the moving body stops and body at rest starts moving. Next है the stationary body remains stationary and the moving body rebounds. ये कहानी का पॉसिबल है कि स्टेशनरी बॉडी जो है वो तो स्टेशनरी रहे और जो दूसरी बॉडी वो रिबाउंड हो जाए। वो कब होता? जब एक इनफाइनाइट मास होता। ये कब होता? इनफाइनाइट मास मतलब भारी होता, इनफाइनाइट मास होता। जैसे मैंने आपको बताया था कि मान लो ऐसा हो सकता है कि एक ट्रक है, ट्रक से एक साइकिल बढ़े तो ट्रक साइकिल के कंपेरिजन में बहुत बड़ा मास है। जैसे दीवार से एक बॉल टकराए तो टक्कर के बाद ये फाइनाइट बॉडी नहीं है, इनफाइनाइट बॉडी टक्कर से पहले भी रेस्ट पे थी और टक्कर के बाद भी रेस्ट पे रही। तो वो कब होता? जब ये इनफाइनाइट मास, इनफाइनाइट का मतलब इसके कंपैरिजन में जो ये बॉल टकरा रही है इसके कंपैरिजन में ये बहुत बड़ा मास हो, तो ये भी हमारे लिए आंसर हो जाएगा। तो आंसर हो जाएगा ए और डी, दोनों ही एक तरीके से इम्पॉसिबल है। तो वही प्रिंटेड फॉर्म में लिखा हुआ है कि फोर ए के लिए बात करें, momentum can not be destroyed by internal forces, क्योंकि अगर हमने दोनों bodies को सिस्टम माना है तो लगने वाला फोर्स इंटरनल हो गया। अगर इंटरनल हुआ तो इंटरनल फोर्सेज मोमेंटम नहीं बदल सकता, तो अगर इनिशियली मोमेंटम कुछ है तो फाइनली भी कुछ होना पड़ेगा, इसलिए दोनों bodies रेस्ट पे नहीं आ सकती। डी वाले में लिखा हुआ है if mass of stationary body is infinite, वही बात है कि स्टेशनरी बॉडी बहुत भारी हो, इनफाइनाइट मास की हो, then the moving body rebounds. उसी केस में होता है कि मूविंग बॉडी रिबाउंड होती है। तो इस तरीके से हम ऑप्शन से भी सवाल को कर सकते हैं।
तो बेटा इस तरीके से अपन ने इस पूरे लेक्चर में पढ़ा ऑब्लिक collision कि ऑब्लिक collision किस तरीके से डिफाइन होता है। ऑब्लिक collision के बाद कंजर्वेशन मोमेंटम हम एक्स में और वाई में सेपरेटली लगाते हैं। इसके अलावा हैवी अगर कोई ऑब्जेक्ट होता है, जैसे कि एक ग्राउंड था, ग्राउंड से अगर बॉल टकराती है किसी एंगल पे तो टक्कर के बाद जो एंगल निकलता है या स्पीड निकलती है वो किस तरीके से निकालते हैं, वो अब सब हमने सीखा था। तो उसी के बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस अपने लिए होमवर्क में हैं, इलस्ट्रेशंस भी हैं, एक्सरसाइज भी हैं, इन्हें आप ट्राई कीजिएगा। All the best.